असलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बड़े केक गोश्ट के देगी यखनी पुलाओ की रेसिपी बहुत ही डिलिशल बनता है बहुत ही इजी तरीके सा आप इसको बना कर तयार करेंगे रेसिपी पसंद आए प्लीस लाइक कीजेगा चेनल पर नए है तो करेंगे इसको बनाने के लिए गोश्ट जाए तो यहां पर देगी हमने एक किलो एक गोश्ट ले लिया है अच्छे से इसको बॉश कर लिया यहां मैतने व्यंकरत आप चाहें साधा वाला भी ले सकतेगे तो यखनी बनाने के लिए सबसे पहले पोटली तेयार करेंगे तो हमने यहाँ पर एक कॉटन का कपड़ा ले लिया है और इसमें एट करेंगे वन टेबल स्पून साबुद धनिया वन टेबल स्पून सौफ एक इंच का दार्चीनी का टुकड़ा तो बस यह मसाले चाहिए कि यह मसाले फोल जाते हैं प्रेशर कॉंकर लेए लिसे। यहाँ बड़ी साइस का प्याज जिसको हमने छी का और पोटली है के और अप गोस्टे शेट कर देंगे वन टी स्पून नमक और अब इसमें हम छे ग्लास पानी अट करेंगे हम एक्स्ट्र इसमें जब बिरियानी बनाएंगे तो इसमें एक्स्ट्र पानी नहीं अट करेंगे इसमें जो यखनी निकलेगी बही पानी यूज़ करेंगे तभी आपके पुड़ाव एक्दम टेस्टी सा बनेंगा तो अब इसको कवर कर दिया है एक स्विच्री हाई फ्लेम पर लेनी है पंद्रमनेट स्लो फ्लेम पर पका लेना है तब तक हम मसाले तियार कर लेते हैं तो यह देखिए हम नहीं यहां पर लिए हाफ टीस्पून काली मिर्च हाफ इस्पून जीरा एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा छे लॉंग दो बड़ी लाइची एक स्टार फूल हाफ नटमेक यानि जाइफल यहां पर मेरे पास तूटा हुआ है पांच हरी लाइची एक फूल जाबित्री का तो इन मसालों को हमें कूटना है जब आप इसको बि इस तरह से देखे हमने मोटा मोटा सा इसको कूट लिया है तो अब इसमें कुछ चीज़े और एट करेंगे वन टेवल स्पून नारियल पौडर वन टी स्पून पीली मिर्च आपके पास नहीं है तो हाफ टी स्पून रैट शुली पौडर भी एट कर सकते हैं मिक्स कर लें कर? अब हम लेंगे यहां पर एक बंच लेसन का यहीं menor ने इस mechanics now नहीं च七 एक बाड़ा सा टुकड़ा दो इजने मतलब आड्रक चमी चिल्का निकाल दिया है और इसको मोटा मोटा सा यहां लेंगे पेस्ट नहीं यहं iz करना है पुलाव के अंदर इस तरह से कूटा हुआ एट करेंगे वन फोर्थ कव हमने इसमें पानी एट कर दिया है अच्छे से इसको मिक्स कर दिए और ये देखिए पेस्ट तियार हो गया है तो इसको साइट कर दिए अब यहाँ पर हमने 6 हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया इस तरह से कूट कर लेना है तो हमने कूट कर लिया इसको साइट कर दिया अब देखिए यहाँ पर यखनी तयार हो गई है अब इसके बोटियां अलग कर लेंगे और यखनी अलग कर लेंगे और oil के quantity आप अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं, कम खाना पसंद करते हैं, तो कम एट कीजिए, ज्यादा पसंद करते हैं, तो ज्यादा, अब यहाँ पर हमने तीन बड़े size के प्याजो को slice कर लिया है, तो यह देखिए, इसका एक तेहाई हिस्सा हम बचा कर रखेंगे कच्छा, बाकी के हम golden fry कर लेंगे, इसको side कर देंगे, इसका use हम बाद में करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, हमने प्याजो को golden fry कर लिया है, अब इनको बाहर निकाल लेना, इसी point पर आप बाहर निकाल लीजिएगा, अकर ज्यादा प्याज कर लेंगे, तो उसका color घराब हो करेंगे, अब इनको हमें कुछ second के लिए fry करना है, अब इसी के साथ हम इसमें add करेंगे, अद्रक lesson जो हमने कूट कर रखा हुगा था, इनको डाल कर 2 मिनट हमें भून लेना है, हाई flame पर, तो यह देखिए, यहाँ पर 2 मिनट हो चुके हैं, अब हमें ले लेना है, हरी मिर् अब इसमें यखनी की बोटियां add करेंगे, mix करेंगे, इसी के साथ हम इसमें दही add करेंगे, तो हमने 150 ग्राम, 1500 ग्राम दही लिया है, फेंट कर लें दही को, अच्छे से दही डाल कर हम यखनी को high flame पर भूनेंगे, अगर आपको हमारी बड़े की कोई भी recipe चाहिए, तो हम यखनी को हमने बोटियों का अच्छे से भून लिया है, अब इसमें हम पानी add करेंगे, तो देखिए हमने जो यखनी निकाली थी, मतलब यखनी का पानी निकाला था, वही add करेंगे, तो हमारे पास 4 glass चावल है, तो 6 glass हम पानी add कर देंगे, जितनी आपकी यखनी निकले, उतना ही आप इसमें add कर लीजिएगा, एक किलो चावल है, एक किलो चावल के चार glass बनते हैं, तो यहाँ पर मैंने 6 glass यखनी का पानी add कर दिया है, तो यह दी कि आप इसमें एक उबाल आने देंगे, हाई फिलेम पर, और आप देख सकते हैं, उबाल आ चुका है, और अब आप करेंगे, तो हमने यहाँ पर इंडिया गेट गोल्डन राइस लिए हैं, इनको दो गंटे पहले बिगो कर रख दिया था, अब इसका हमें पानी निकाल देना है, चावल का और चावल इसमें add करेंगे, आप इसको बासमती राइस के साथ भी बना सकते हैं, अगर आपक चीरा लगा कर, और अब add करेंगे, इसमें बन फोर टी स्पून टाटरी, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, तो आप इसको skip मत कीजिएगा, जरूर एट कीजिएगा, आपका प्लाव बहुत ही टेस्टी बनेगा, अच्छे से mix कर लेंगे, और अब नमक add करेंगे, यहाँ पर मैं बन टेबल इस्पून अभी add करूंगी, mix करेंगे, तो यहाँ पर मैं टेस्ट कर लूँगी, अगर नमक कम लगेगा, तो हम इसमें और add करेंगे, तो यह देखें, अमक हमने टेस्ट किया, तो half teaspoon हम इसमें नमक और add करेंगे, अच्छे से mix करेंगे, और अब तो cover करकर पकने के लिए छोड़ देंगे high flame पर जब तक इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी न रह जाए, तक तक हमें इसको पकाना है, तो यह देखिए, इसमें इस तरह से holes नजर आने लगे हैं, तो बस इसी point पर हमें इसको दम देना है, तो इससे पहले हम कुछ चीज़ा एड़ करेंगे इसमें, तो देखिए, दो टेबल स्पून हम इसमें एड़ करेंगे pure घी, इससे बहुत अच्छा flavor आएगा पुलाव का, तो यहाँ पर हमने 2 टेबल स्पून pure घी एड़ कर दिया है, 1 टी स्पून kebra water एड़ करेंगे, और अब एड़ करेंगे हम इसमें golden fry प्याद जो हमने करकर रखे हुए थे, और थोड़े से हम बचा कर रखेंगे, गार्निशिंग के लिए, और अब इसको हमें दंपर लगाना है, तो हम यहाँ पर कपड़े से इसको दंपर लगाएंगे, आप अलमिनियम से चाहें, उससे लगा सकते हैं, आटे से चाहें, फ्लेम बंद करने के बाद 15-20 नट आप ऐसे ही छोड़ दीजेगा, इससे चावल आपके एकदम खिले खिले बनेंगे, तो यहाँ पर देखिए 15 मिनट दम लगे हुए हो गए थे, और 15 मिनट हमने एक्स्ट्रा फ्लेम बंद करके भी छोड़ा था, तो बस यहाँ पर हमारा प्लाव बनका रेडियो चुका है, यह देखिए, एक एक चावल खिला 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 बनाए, बहुत ही अच्छी कुश्बूय आ रही है, बहुत डिलिशेस बनाए, तो इस रेसिपी को ट्राइ करना तो बनता है, और जब भी आप रेसिपी ट्राइ करें, तो मुझे चाहिए, तो हमारी चैनल पर अपलोड है, या फिर चट्नी की रेसिपी चाहिए, तो बो भी हमारी चैनल पर अपलोड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप चेक कर सकते हैं, तो रायते चट्नी के बिना तो प्लाव अधूरा होता है, तो आप जरूर चैक कीजिएगा, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, तो इंशालला नई रेसिपी के साथ फिर आजिर होंगी, तब तक के लिए, अपना बहुत सारा खयाल रखें